नमस्कार, राम राम, खमा गणी। आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसे बताएँगे आगामी 24 से लेकर 48 घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, किन जिलों में मावठ होने की संभावना रहेगी, इसके साथ ही बताएँगे आपके ज़िले के बारे में भी सही और सटीक जानकारी। तो आप सभी किसान भाई से विनती रहेगी वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपका अपना चैनल है, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। किसान भाई सबसे पहले बात करेंगे बीते 24 घंटों की। तो बीते 24 घंटों के दौरान राजस्थान के जो तापमान है उसमें काफ़ी गिरावट देखने को मिली और अधिकतर जिलों का तापमान न्यूनतम और अधिकतम दोनों में ही गिरावट देखने को मिली थी। ज़्यादातर जिलों का जो न्यूनतम तापमान है वो माइनस में दर्ज किया गया था। वही अधिकतम तापमान है वो भी 20 डिग्री के आसपास में ज़्यादातर जिलों का देखा गया। लेकिन आगामी 24 से लेकर 48 और बहत्तर घंटों के दौरान राजस्थान के तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और ज़्यादातर जिलों का तापमान है वो ज़ीरो डिग्री से ऊपर पहुँच जाएगा कि कई सारे जिलों का तापमान है वो लगभग न्यूनतम चार पाँच डिग्री के आसपास में और अधिकतम तापमान है वो पच्चीस सत्ताईस डिग्री के आसपास में देखने को मिल सकता है। इसका कारण है नया पश्चिमी विक्षोभ उत्तर भारत के राज्यों के ऊपर आज दस्तक देने वाला है और इसका प्रभाव अपने राजस्थान के ऊपर भी देखने को मिलने वाला है। आज से लेके अगले बहत्तर घंटों के दौरान राजस्थान के अधिकतर जिलों में जो बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिलेगी और साथ ही राजस्थान के कई सारे ज़िले ऐसे रहेंगे जहाँ पे मावठ होने की संभावना रहेगी, यानी बारिश होने की संभावना रहेगी। आज सबसे पहले जो मौसम में बदलाव है वो उत्तरी राजस्थान में देखने को मिलेगा, विशेष तौर पे बीकानेर संभाग में, यानी बीकानेर संभाग के गंगानगर, बीकानेर और हनुमानगढ़ और चूरू के भाग है। यहाँ पे आज से बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। अभी दोपहर के 12 बजे के बाद में ही बीकानेर के कुछ भाग, इसके साथ ही गंगानगर और हनुमानगढ़ के कुछ भाग है, यहाँ पे बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिलेगी। और शाम होते होते यहाँ पे गंगानगर की जो गंगानगर तहसील है, इसके साथ ही घड़साना तहसील है, कुछ सूरतगढ़ तहसील के आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ पदमपुर रायसीगढ़ के आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ करणपुर खाजुवाला के आसपास के क्षेत्र हैं। यहाँ पे आज शाम को और मध्य रात्रि के आसपास में मावठ होने की संभावना यानी बारिश होने की संभावना बन रही है। फिर उसके बाद में हनुमानगढ़ के नोहर भादरा के आसपास के भाग हैं, कुछ कालीबंगा पीलीबंगा के आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ सुरू के चरदार शहर के आसपास के क्षेत्र हैं। यहाँ पे भी आज मध्य रात्रि और विशेष तौर पे कल सुबह के आसपास में यहाँ पे मावठ होने की संभावनाएं प्रबल बन रही हैं। तो यहाँ के किसान भाई जिन फसलों में नुकसान है उन फसलों की उचित देख रेख कर लेवे और वैसे गेहूं की फसल के लिए यहाँ पे फायदे की ये बारिश होने वाली है। वही पश्चिमी राजस्थान की बात करें जिसमें जैसलमेर से लेके जोधपुर के उत्तरी और उत्तरी पूर्वी भाग हैं, इसके साथ ही नागौर के भाग, इसके साथ ही सीकर, चूरू, झुंझुनू के भाग हैं, कुछ अलवर के भाग है, राजधानी जयपुर के आसपास के भाग हैं, यहाँ पे भी कल घने बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी और यहाँ पे ज़्यादातर क्षेत्रों पे आज मध्य रात्रि से है मौसम में बदलाव देखने को मिलने वाला है। और जैसलमेर के उत्तरी भाग से लेके जोधपुर के उत्तरी, उत्तरी पूर्वी भाग, उत्तरी पश्चिमी भाग, इसके साथ ही नागौर और साथ ही सीकर, चूरू, झुंझुनू के भाग हैं यहाँ पे आज और आज मध्य रात्रि के बाद में कुछ स्थानों पर है बूंदाबांदी और मावठ होने की संभावनाएं बन रही है। वहीं पश्चिमी राजस्थान के बाड़मेर, जालोर, सिरोही, पाली और जोधपुर के दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी पाली के भाग हैं। यहाँ की बात करें तो यहाँ पे भी आज मध्य रात्रि के बाद में यानी जब कल सुबह सूर्योदय की शुरुआत होगी तो उस समय पे आपको इस क्षेत्र में घने बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। कल से लेके अगले बहत्तर घंटों के दौरान यहाँ पे घने बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी और विशेष तौर पे कुछ बाड़मेर के और कुछ जोधपुर के भाग हैं, कुछ जालोर के उत्तरी और उत्तरी पश्चिमी भाग है, यहाँ पे हल्की बूंदाबांदी या फिर बूंदें गिर सकती हैं, ऐसी संभावना बन सकती है, लेकिन इसकी संभावना कम रहेगी। ज़्यादातर जो बारिश का दायरा है वो जैसलमेर के उत्तरी भाग और विशेष तौर पे जो मैं यहाँ पे घेरा बना रहा हूँ यहाँ पे रहेगा और इन क्षेत्र में ज़्यादातर स्थानों पे मावठ होने की संभावना रहेगी। लेकिन पश्चिमी राजस्थान का जालोर से लेके कुछ जोधपुर, पाली, बाड़मेर, जैसलमेर का भाग है, यहाँ पे कुछ स्थानों पे हल्की बूंदें गिर सकती हैं और यहाँ पे बादलों की घनी आवाजाही जरूर देखने को मिलेगी, लेकिन मावठ की बिल्कुल कम संभावना यहाँ पे रहेगी। वही बात करते हैं पूर्वी राजस्थान की, जिसमें जयपुर और भरतपुर संभाग की, जिसमें अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा, टोंक, अजमेर और साथ ही जयपुर, इसके साथ ही कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, राजसमंद, इन सभी क्षेत्रों में आगामी बहत्तर घंटों के दौरान बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिलेगी। यानी जो ये अभी पश्चिमी विक्षोभ आया है इसका असर राजस्थान के ज़्यादातर जिलों पे देखने को मिलेगा बादलों के रूप में, लेकिन उत्तरी और उत्तरी पश्चिमी राजस्थान के जो ये वाले ज़िले हैं यहाँ पे मावठ होने की संभावना रहेगी। इसके बाद में अगला डब्ल्यूडी भी बहुत जल्द आने वाला है, यानी आगामी चार दिनों के दौरान वो अगला डब्ल्यूडी है वो भी उत्तर भारत के राज्यों के ऊपर दस्तक देने वाला है। अपनी कह सकते हैं बाईस तारीख के आसपास में पुनः नया डब्ल्यूडी आएगा और उसका प्रभाव भी राजस्थान के ऊपर देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, मिलेंगे अगले अपडेट में और ऐसे ही अपडेट देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी मुझे आज्ञा दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।